नेचर हमसे नमबर के साथ कम्यूनिकेट करता है और वो नमबर का जो कोड हता है मतलब हर एक individual नमबर का तो एक frequency होती है उसकी एक energy होती ही है no doubt लेकिन अगर उन्हें हम combine करे जैसे कि हम कहता है न कि एक अंगली की अलग-अलग frequency है अलग-अलग उसकी काम करने की ताकत है अलग अगलग उसका नेचर है लेकिन अगर हम उन्हें कमबाइन करें तो डेफिनेटली एक कमबाइन और पाउफुल फोर्स क्रियेट होता है बिल्कुल वही होता है यह नंबर्स को जब हम कोर्स में यूज करते हैं यह जो हमारी हीलिंग के लिए हमारी बाते हैं जो हम कठिन लग है हमें और उन्हें हमें पूरा करना है वह हमारे ज्रीम से हमारे गोल से हमारे लक्ष है तो यह नंबर के कोर्स जो है वह हमें उसके लिए हल्प करते हैं